नमस्ते विद्यार्थियों, कक्षा बारहवीं सीबीएसई पाठ्यक्रम की हिंदी पाठ्य पुस्तक vitan bhag 2, इसका दूसरा पाठ है, अध्याय है जूझ कहानी है आनंद यादव की लिखी हुई। आइए हम इसके लगभग 50 प्रश्नों को समझें और वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का अध्ययन करें। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपको परीक्षा में पूछे जाएंगे। इनके चार ऑप्शन होंगे, लेकिन राइट ऑप्शन एक ही होगा और चार ऑप्शन बाकी कुछ भी हो सकते हैं। मैं आपको राइट ऑप्शन बता रहा हूँ और इस पाठ को इसके साथ ही हम अच्छी तरह समझेंगे भी। जूझ जो पाठ है वह आनंद रतन यादव नाम के लेखक ने लिखा है, है ना। तो हम शुरू करते हैं कि जूझ कहानी के लेखक का पूरा नाम क्या है। तो पूरा नाम अभी मैंने बताया आपको, आनंद रतन यादव, ये याद रखना है। आनंद यादव के नाम से प्रसिद्ध थे। तो लेखक आनंद यादव का जन्म कब और कहाँ हुआ था, आइए हम देखते हैं। लेखक आनंद रतन यादव का जन्म महाराष्ट्र के कोल्हापुर जिले के कागल नामक स्थान पर सन 1935 में हुआ था। महाराष्ट्र का एक जिला है कोल्हापुर, वहाँ एक कागल नाम का गांव है, कस्बा है, उस पर वहाँ पर 1935 में इनका जन्म हुआ था। यानी आज अगर ये होते जीवित तो 65 प्लस 20 85 वर्ष के होते हैं। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। तीसरा, तीसरा प्रश्न है, लेखक आनंद यादव का प्रसिद्ध उपन्यास कौन सा है? तो ये जो कहानी है ना जूझ, ये इनके प्रसिद्ध उपन्यास जिसका नाम भी जूझ ही है, उसी का एक भाग है, उसका एक अंश है, एक पार्ट है जो आपके कोर्स में दी हुई है। आनंद यादव के उपन्यास जूझ को कौन से पुरस्कार से तथा किस वर्ष सम्मानित किया था? तो जो हिंदी साहित्य का एक महत्वपूर्ण पुरस्कार है, जो भारतीय ज्ञानपीठ और साहित्य अकादमी, ये दो महान पुरस्कार है, तो इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार से 1990 में नवाजा गया था। आइए तीसरा प्रश्न देखते हैं। आनंद यादव के व्यक्तित्व एवं कृतित्व पर हमने पहले कुछ प्रश्नों को लिया है, जिससे कि पहले लेखक को अच्छी तरह जानने के बाद कहानी को उसके अनुसार अच्छी तरह समझा जा सके। पहला उपन्यास इनका जूझ ही था। आनंद यादव के इस जूझ नामक उपन्यास को 1990 में साहित्य अकादमी के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। लेखक आनंद यादव की कौन सी रचना भारतीय ज्ञानपीठ से प्रकाशित हुई? भारतीय ज्ञानपीठ भारत सरकार की एक संस्था है जहाँ से प्रसिद्ध लेखों की जो सिलेक्टेड चयनित रचनाएँ हैं उनको पब्लिश किया जाता है। तो इनकी रचना का चयन भी भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा प्रकाशन के लिए किया गया था। उस रचना का नाम है नटरंग। नटरंग नाम की एक पुस्तक इनकी भारतीय ज्ञानपीठ से प्रकाशित हुई थी। आनंद यादव का मन कहाँ जाने के लिए तड़पता था? पाठ के प्रारंभ यहीं से होता है। आनंद यादव जो जिसका नाम आनंदा है, वह बचपन से ही स्कूल जाने के लिए बड़ा परेशान रहता था, क्योंकि उसे स्कूल जाने नहीं दिया जाता था। उनके पिता जो है स्कूल जाने की तो बात करते ही उसको मारपीट शुरू कर देते थे। इसलिए आनंद यादव आनंद यादव का मन पाठशाला जाने के लिए, स्कूल जाने के लिए, विद्यालय जाने के लिए तड़पता था। विद्यालय में पढ़ाने के लिए जाने की इच्छा जताने की लेखक की जो अपने दादा के सामने हिम्मत क्यों नहीं होती थी, तो उसका मुख्य कारण है क्योंकि मारपीट के डर से। सीधा सा एक ही आंसर है इसका। आनंद यादव का मन कहाँ जाने के लिए तड़पता तो विद्यालय, और वहाँ विद्यालय में पढ़ने की इच्छा जताने की अपने दादा के सामने हिम्मत क्यों नहीं होती थी, तो दादा के मारपीट के डर से। बस केवल इतना ही हमें ध्यान रखना है। जन्म भर खेत में काम करते रहने पर भी हाथ कुछ नहीं लगेगा, ऐसा विश्वास जूझ कहानी के किस पात्र का था? यहाँ जूझ छप गया है। यह जूझ कहानी का जो पात्र यही आनंद यादव है। उनका ऐसा विश्वास था कि जिंदगी भर काम करो लेकिन खेती में कुछ हाथ लगने वाला नहीं है, अर्थात कुछ भी विशेष उपलब्धि होने वाली नहीं है। पढ़ लिख कर नौकरी लगने पर लेखक आनंद यादव किस तरह का धंधा कारोबार करना चाहता था, है ना? तो वहाँ इसमें एक नाम आया है विठोबा अन्ना। हम देखेंगे आंसर में भी, मैंने सारे आंसर एक साथ क्रमवार लिखे हैं। तो इनका जो आंसर है वो है विठोबा अन्ना। विठोबा अन्ना समाज में एक ऐसे व्यक्ति थे जो पढ़ लिख करके बिजनेस भी करते थे, नौकरी भी करते थे, दोनों काम करते थे। तो लेखक भी चाहता था कि पढ़ लिख करके अगर नौकरी लग गई तो बिजनेस भी करेंगे और नौकरी तो रहेगी।
यह खेती तो हमें गड्ढे में धकेल रही है, यह विचार कहानी के किस पात्र का है? यह आनंद यादव का ही विचार है। लेखक आनंद यादव के अनुसार महीना भर ईख पेरने पर कोलू कब चलाना होता था? तो लेखक आनंद यादव के अनुसार महीना भर ईख पेरने पर कोलू ये लोग जो है दीपावली के बाद चलाते थे, नवंबर के महीने में चलाते थे। देखिए दीपावली बीत जाने पर, इतना ही है, नवंबर भी आप लिख सकते हैं, लेकिन दीपावली बीत जाने पर कोलू चलाते थे, एक महीना तक ईख पेरते थे। अगला प्रश्न है, किसकी समझ से कोलू जरा जल्दी शुरू करने पर ईख की अच्छी कीमत मिल जाती है? रीज़न ये है कि जो जल्दी ईख को पेर कर कोलू चलाकर गुड़ बढ़ाता है तो उस किसान का जो गुड़ है वो मंडी में सबसे पहले आता है, तब आवक बहुत कम रहती है, इसलिए गुड़ की कीमत ज़्यादा मिलती है। और जब ढेर सारे किसान मंडी में गुड़ कुंटलों से ले आते हैं तो उसकी जो कीमत है कम हो जाती है। किसकी समझ से कोलू, तो ये तो बता दिया है बारहवां प्रश्न है कि किसकी समझ से कोलू ज़रा जल्दी शुरू करने पर ईख की अच्छी खासी कीमत मिल जाती है। तो ये समझ एक्चुअल में आनंद यादव के जो पिता है, जिनको उसने कहानी में बार बार दादा शब्द का प्रयोग किया है, तो ये दादा आनंद यादव के पिता यानी दादा की समझ में। लेखक के अनुसार उनके जैसे खेतों पर ही बनाए गए गुड़ को कौन से नंबर का माना जाता था? तो यहाँ तीन नंबर का गुड़ माना जाता था। पहले नंबर का गुड़ तो जो कंपनी वाले बनाते हैं उसे माना जाता था, दूसरे नंबर का गुड़ शहर वाले मशीनों से बनाते हैं, तीसरे नंबर का गुड़ ये जो गांव वाले खेतों पर ईख पेर करके जो बनाते हैं उस गुड़ को कोलू चलाकर बनाए गए गुड़ को तीसरे नंबर का गुड़ माना जाता था, यानी थर्ड ग्रेड का गुड़ था, इसलिए उसकी कीमत नंबर वन और नंबर टू गुड़ के बराबर नहीं आती थी। ईख को ज़्यादा दिन खेत में खड़ी रखने पर गुड़ जरा ज़्यादा निकलता है, यह किसका मत था? तो ईख को ज़्यादा दिन खेत में खड़ी रखने पर गुड़ ज़्यादा निकलता है, ये दूसरे किसानों का मत था। आनंद यादव के जो पिता है वो भी किसान थे, जिनको दादा कह रहा है, उसके अलावा जो किसान हैं वो उनका ये मत था कि अगर ईख यानी गन्ना गन्ना अगर खेत में ज़्यादा दिन तक खड़ा रहेगा तो उसमें जो है गन्ने का पानी सूखेगा तो गुड़ गाढ़ा निकलेगा, गन्ना और मोटा हो जाएगा, तो गुड़ की मात्रा ज़्यादा निकलेगी। लेकिन आनंद यादव के पिता का कि मात्रा भले ही ज़्यादा हो लेकिन पैसा मिलना चाहिए, खेती तो पैसे के लिए कर रहे हैं, मात्रा कम है लेकिन भाव ज़्यादा है तो पैसा ज़्यादा आएगा, और मात्रा ज़्यादा है लेकिन भाव कम है तो कोई विशेष लाभ नहीं होगा। तो गुड़ ज़्यादा निकलने की अपेक्षा भाव ज़्यादा मिलना चाहिए, ये किसका मत है? आनंद यादव के पिता का।
सारे गांव भर में किसका कोल्हू सबसे पहले शुरू होता था? तो आनंद यादव के पिता अर्थात उसके दादा का या आनंद यादव के परिवार का। लेखक ने अपने पढ़ने की बात किसके सामने रखी और या फिर किसके सामने उसने अपने पढ़ने की बात छेड़ी? इसमें बताया गया है, पाठ जहाँ शुरू होता है उसके सेकंड पेज पे ही, अगले पृष्ठ पर ही, कि लेखक ने अपनी माँ के सामने पढ़ने की बात रखी कि माँ मेरे पढ़ने की बात दादा से कर, दादा यानी अर्थात पिताजी से करो, मैं स्कूल जाना चाहता हूँ, पढ़ना जाना चाहता हूँ। तो उसकी माँ ने जवाब दिया कि भैया तेरा जो पिता है अगर उससे पढ़ने की बात करेंगे तो जंगली सुअर की तरह दहाड़ने लगेगा, बोलने लगेगा, लड़ने लगेगा, इसलिए कैसे की जाए बात। तो यहाँ जंगली सुअर अथवा बरहेला सुअर की संज्ञा कहानी के किस पात्र को दी गई है? तो आनंद यादव के पिता को दी गई है, उसके स्वभाव की वजह से। लेखक ने खुद की पढ़ाई के बारे में अपनी माँ से गांव के कौन से व्यक्ति से बात करने का प्रस्ताव रखा? तो दत्ताजी राव देसाई नाम के प्रतिष्ठित व्यक्ति थे, जो गांव में जिनके घर जाना और उनका बुलावा आना ही बड़ी सम्मान की बात हुआ करती थी। इसलिए लेखक की माँ का सजेशन था कि, और लेखक का भी सजेशन यही था कि दत्ताजी राव देसाई के यहाँ जाकर बात की जाए और वो अगर बुलाकर दादा को या अन्य लेखक के पिता को समझाएंगे तो ज़रूर पढ़ने की अनुमति मिल जाएगी। क्योंकि लेखक का पिता लेखक को इसलिए नहीं पढ़ाना चाहता था क्योंकि उनकी मान्यता थी कि पढ़ लिखने से कुछ भी नहीं होता है और बच्चे की आदतें खराब होती है, इसलिए मेहनत करके और खेती का काम करेगा तो ज़रूर कुछ लाभ होगा। लेकिन वास्तव में ये बात नहीं थी, बात कुछ और थी कि लेखक का दादा स्वयं जो है आराम करना चाहता था, इधर उधर घूमना चाहता था और बच्चे को खेती के काम में जोत देता लेखक को, है ना। मुख्य तो उद्देश्य यही था। आइए ऐसे समझते हुए हम आगे बढ़ते हैं कि लेखक ने, लेखक के अनुसार उसकी माँ के मन में लेखक को कौन सी कक्षा तक पढ़ने की तैयारी थी। यह भी बड़ी बात है कि यहाँ आया है एक जगह उस पेज पर कि लेखक को उसकी माँ सातवीं कक्षा तक तो पढ़ाने का मन में सोच चुकी थी कि बच्चे को सातवीं तक तो जरूर पढ़ाएगी। लेखक की माँ के अनुसार उसका दादा सारे दिन बाजार में किसके पास गुजार देता है? तो यहाँ एक उल्लेख आया है कि रखमा बाई नाम की एक महिला है, उसके यहाँ बैठकर ये दिन भर गुजार दे देता है।
और दिन भर वहीं दिन गुजारता है, वहीं बैठा रहता है, वहीं गप्पे लड़ाता रहता है। लेखक और उसकी माँ पढ़ाई के लिए दादा को समझाने हेतु बात करने के लिए दत्ताजी राव देसाई के यहाँ किस महीने गए थे? तो यहाँ आएगा कि जनवरी के महीने में वो गए थे, जब इन्होंने अपने कोल्हू वगैरह सब पेर लिए, परीक्षा के दो महीने बचे थे और उस समय खेती का कोई भी काम इनके पास बाकी नहीं था, इसलिए यही समय चुना और जनवरी के महीने में वो गए थे, ऐसा उल्लेख पाठ में आया है। लेखक फिर से कौन सी कक्षा में पढ़ाई करके परीक्षा देना चाहता था? तो चूंकि लेखक पिछले वर्ष पाँचवीं की परीक्षा ही नहीं दे पाया था, इसलिए इस वर्ष वो फिर से पाँचवीं की पढ़ाई करके परीक्षा देना चाह रहा था। किसका बुलावा लेखक के दादा के लिए सम्मान की बात थी? तो दत्ताजी राव सरकार या दत्ताजी राव देसाई जी उनको बोलते हैं, उनका बुलावा लेखक के लिए भी सम्मान की बात थी, ऐसा उल्लेख इस पाठ में किया गया है। दत्ताजी राव देसाई ने लेखक के दादा को जमकर फटकार क्यों लगाई, है ना? इसलिए लगाई क्योंकि पढ़ाई बंद कर दी उसने। शॉर्ट में आंसर हमें देना है चार ऑप्शन में, तो पढ़ाई बंद करवा देने की वजह से, बच्चे की पढ़ाई बंद करने की वजह से। लेखक के दादा ने दत्ताजी राव सरकार के सामने लेखक की कौन सी गलत आदतों का जिक्र किया? यहाँ चार पांच आदत है लेखक की जिनका जिक्र किया है। एक तो ये कि कंडे थाप करके बेच देना और उसके पैसे का दुरुपयोग करना, उसके पैसे से खेल खेलना और सट्टा लगाना और पिक्चर देखने जाना, ऐसी कुछ गलत आदतों के बारे में लेखक के दादा ने शिकायत की लेखक की। लेखक के दादा ने पाठशाला जाने की शर्त पर ग्यारह बजे तक क्या काम करने के लिए कहा? लेखक के दादा ने कहा कि ग्यारह बजे तुम पाठशाला जाओगे, लेकिन ग्यारह बजे तक क्या करोगे? तो स्कूल की यूनिफॉर्म पहन के लेके सीधा खेत आना और खेत में आकर के तुमको पानी देने का काम करना है, है ना। तो कौन सी शर्त थी? खेत में जाकर पानी देने की। लेखक के दादा ने स्कूल की छुट्टी के बाद खेत पर आकर क्या काम कर, ये तो हो गया कि स्कूल की छुट्टी के पहले वाली बात। स्कूल मान लो ग्यारह से चार बजे तक लग रहा है, तो ग्यारह बजे के पहले खेत पर जाकर पानी देगा। अब फिर आके क्या करेगा भैया? तो चार बजे छुट्टी हो गई तो उसके दादा की शर्त थी कि फिर से चार बजे पाँच बजे जब भी स्कूल की छुट्टी होती है तो खेत पर आकर काम करना है। तो कौन सा काम करना है? खेत पर आकर पशुओं को चराने का काम करना है, ढोर चराने का काम करना है। लेखक को किसकी अपेक्षा मास्टर की छड़ी की मार लगती थी, अच्छी लगती थी?
मतलब ऐसा क्या था कि मास्टर की छड़ी की मार उसे अच्छी लगती लेकिन और दूसरी चीज़ अच्छी नहीं लगती। तो दिन भर सर्दी में, धूप में, हर परिस्थिति में खेत पर काम करते रहना, है ना, भूखे प्यासे रहकर काम करना, इन सब की अपेक्षा उसको छाँव में छत के नीचे, स्कूल के कमरे की छत के नीचे बैठकर छड़ी की मार खा लेना भी अच्छा लगता था। स्कूल जाने पर लेखक को अपने नाम के सामने रजिस्टर में क्या लिखा हुआ मिला, कौन सी टिप्पणी? तो उस समय टिप्पणी लिखी थी पांचवी ना पास, यानी ये फेल हो गया था, तो पांचवी ना पास करके यानी इसके अनुत्तीर्ण होने की प्रविष्टि करके फिर से उसी कक्षा में ये विद्यार्थी रहा। क्या नाम है मेहमान, नया दिखाई देता है या गलती से इस कक्षा में आ बैठे हो? ये प्रश्न लेखक ने किसने पूछा? तो जब दत्ताजी राव देसाई और माता पिता की चर्चा के बाद जब इसे लेखक को परमिशन मिल गई स्कूल जाने की, तो पहले ही दिन जब गया तो एक लड़के ने शरारत की और पूछा कि अरे क्या नाम है मेहमान, नया दिखाई देता है या गलती से इस क्लास में आ गया है? तो ये जो प्रश्न है लेखक से किसने पूछा था? तो चौहान नाम का, चौहान को चौहान बोलते हैं, च आधा व हा और अण, चौहान नाम के लड़के ने लेखक से ऐसा प्रश्न पूछा। और विद्यालय जाने पर फिर से पांचवी क्लास में बैठे और लेखक की कक्षा में सबसे पहले कौन से मास्टर कक्षा में आए? तो यहाँ पर कौन से शिक्षकों ने सबसे पहले इसे पढ़ाया है ना? तो इसमें जो नाम है, या ये हम इसको देखते हैं कि कौन से शिक्षक आए, तो इस प्रश्न का उत्तर आएगा रण नवरे नाम के मास्टर थे। थर्टी टू, बत्तीसवां ये क्वेश्चन है। तो रण नवरे मास्टर थे, ये जब पांचवी कक्षा में पढ़ने गया तो इसको रण नवरे जो शिक्षक है वो पढ़ाने के लिए आए थे। अगला प्रश्न है कि वो रण नवरे शिक्षक ने आखिर इनको पहले दिन क्या पढ़ाया था? इन सब चीज़ों का उल्लेख आपकी पुस्तक में है, इसलिए ये प्रश्न बनाए जा सकते हैं और आ भी सकते हैं, है ना। तो लेखक की कक्षा में जो रण नवरे मास्टर है उन्होंने किसकी कविता पढ़ाई? तो वामन राव पंडित नामक एक कवि थे, उसकी कविता लेखक को कक्षा में रण नवरे मास्टर ने पहले ही दिन पढ़ाई। तो लेखक की कक्षा में कक्षा अध्यापक के रूप में यानी क्लास टीचर के रूप में कौन सा मास्टर बीच में आए? तो लेखक ने उल्लेख किया है इसमें कि मंत्री नामक मास्टर लेखक की कक्षा में क्लास टीचर के रूप में, कक्षा अध्यापक के रूप में आए। वो क्या पढ़ाते थे लेखक को? तो आंसर है गणित पढ़ाते थे, है ना। लेखक की कक्षा में कौन मास्टर हाथ से गर्दन पकड़ के पीठ पे घुसा लगाते थे? तो वो भी मंत्री नामक मास्टर ही थे, जो बड़े स्ट्रिक्ट थे। कोई भी बच्चा बदमाशी करता तो उसकी एक हाथ से गर्दन पकड़ के दूसरे पे पीठ पे घुसा मारते थे।
तो लेखक की कक्षा का कौन लड़का गणित पढ़ने में होशियार था? तो वसंत राव पाटिल नाम का एक लड़का था जो लेखक की क्लास में पहले से ही तैयारी करके आता था और बहुत ही पढ़ने में अच्छा था। तो लेखक को जो गणित पढ़ने की तैयारी घर से करके आने की प्रेरणा किससे मिली? वसंत राव पाटिल से मिली। जब लेखक ने देखा कि पहले से तैयारी करके आता है, प्रिपरेशन करके आता है, तो इसको आ, मास्टर जी ने मॉनिटर बना दिया, इसकी प्रशंसा होती है, इसको दूसरे बच्चों की कॉपियाँ जांचने के लिए कहते हैं। तो ऐसा मोटिवेशनल मिला लेखक को कि यह भी खूब तैयारी करके पढ़ाई करके आने लगा, तो इसे भी गणित धीरे धीरे समझ में आने लगा। मंत्री नामक मास्टर ने किसको लेखक की कक्षा का मॉनिटर बना दिया था? तो इसका भी उत्तर है वसंतराव पाटिल को। और किस वजह से लेखक को गणित झटपट समझ में आने लगा और उसके सवाल सही होने लगे? तो लेखक वसंतराव पाटिल की तरह जब तैयारी करके आने लगा तो लेखक को जो है गणित समझ में आने लगा और आंसर देने लगा। इसका उत्तर है मन की एकाग्रता। तो जब मन कंसंट्रेट होने लगा लेखक का, तो मन की एकाग्रता की वजह से लेखक को गणित समझ में आने लगा। लेखक को आनंदा कहकर कौन मास्टर बनाने लगे? तो यही मंत्री नामक मास्टर थे जो गणित पढ़ाते थे और लेखक को प्यार से आनंदा कहकर बोलते थे। लेखक को उसमें अपनापन लगता था और विद्यार्थी आनंदा को भी एक आत्मीयता लेखक के प्रति अपनेपन की हो गई। अपनी कक्षा के किस विद्यार्थी से लेखक की दोस्ती जम गई? तो आंसर है वसंत पाटिल। शिक्षकों के अपनेपन के व्यवहार और वसंत पाटिल की दोस्ती का लेखक पे क्या प्रभाव पड़ा? लेखक पे ये प्रभाव पड़ा कि वो शाला को अपना समझने लगा, स्कूल के प्रति उसके मन में सम्मान का भाव आ गया, दोस्त और शिक्षक के प्रति सम्मान का भाव आ गया। लेकिन इसको अगर हम शॉर्ट में लिखेंगे तो एक शब्दांश वाक्यांश में हम क्या लिखेंगे? सीधी सी बात है, पाठशाला में विश्वास बढ़ने लगा। पाठशाला के प्रति जो विश्वास था वो विश्वास लेखक का इसलिए बढ़ा क्योंकि वसंत पाटिल की दोस्ती और शिक्षक का अपनापन, इन दोनों का प्रभाव उसे पड़ा, तो वो पाठशाला को अपना परिवार समझने लगा। तो लेखक की शिक्षा में मराठी पढ़ाने कौन आते थे? इसमें उल्लेख है न वा सोंदलगेकर जी। जैसे अगर हम इंग्लिश में लिखेंगे तो एन वी सोंदलगेकर लिखेंगे, लेकिन हिंदी में न वा सोंदलगेकर जी पढ़ाने आते थे। कविता पढ़ाते समय कौन से शिक्षक का गला सुरीला, छंद की बढ़िया चाल के साथ साथ रसिकता भी थी? तो इस प्रश्न का उत्तर है कि न वा सोंदलगेकर जो मराठी शिक्षक थे, उनका गला बड़ा सुरीला था, छंद की बढ़िया चाल थी। और न वा सोंदलकर एक्चुअल में इनको हिंदी कविता भी पढ़ाते थे और मराठी कविता के उदाहरण के द्वारा भी समझाते थे। तो मराठी शिक्षक जो है न वा सोनलगेकर, उनको पुरानी और नई मराठी कविताओं के साथ कौन कौन सी कविताएँ कंठस्थ थी? तो यह आंसर है अंग्रेजी कविताएँ भी, बहुत सारी अंग्रेजी कविताएँ भी कंठस्थ थी, लेकिन एक्चुअल में पढ़ाते वो हिंदी थे और एग्जाम्पल वो मराठी और अंग्रेजी कविताओं का भी देते थे। तो लेखक ने किस कवि की कविता मास्टर की चाल से अलग अपनी चाल में बिठा कर गाई? तो यहाँ आएगा अनंत काणेकर नाम के एक कवि थे, उनकी कविता को लेखक ने जो मास्टर जी की लय थी, जो गति थी, तो उनसे भी अच्छे से लय गति यति छंद में उन्होंने अपने हिसाब से गा करके सुनाई। क्लास छठी और सातवीं क्लास के, ये तो लेखक पांचवी कक्षा में थे, लेकिन इनसे ऊपर की दो कक्षाओं के बच्चों के सामने पाठशाला के एक कार्यक्रम में, समारोह में बुलाकर जब लेखक की कविता को गवाया गया, लेखक को कविता पाठ करवाया गया लेखक के माध्यम से, है ना, उनके शिक्षक के द्वारा, तो इनको कैसा लगा? इनको ऐसा लगा जैसे इनके पर आ गए हो और ये आसमान में उड़ने लगे हो और अपने आप को बहुत श्रेष्ठ लगने लगे थे। लेखकों, कवियों के चरित्र और उनके संस्मरण कौन मास्टर सुनाया करते थे? तो ये उनके जो हिंदी शिक्षक थे न वा सोंदलगेकर, यही इन्हें पढ़ाने के साथ साथ अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए उन कवियों के कैरेक्टर और उनके बीती हुई स्मृतियों को, यादों को, बीते हुए जीवन की जिसे संस्मरण के रूप में लिख देते हैं, वो सुनाया करते थे। स्वयं कविता लिखने का विश्वास पैदा होने, कविता के लिए शुद्ध लेखन का ज्ञान, अलंकार, छंद, लय आदि को सूक्ष्मता से देखने लगना और शब्दों का नशा चढ़ने पर लेखक को क्या अनुभव हुआ? ये अंतिम प्रश्न है और इस अंतिम प्रश्न का उत्तर है, उनको ऐसा लगा कि जैसे मन में कोई मधुर बाजा बजता रहता है। यहाँ शब्द बाजार छप गया है, लेकिन एक्चुअल में आंसर है इसमें मधुर बाजा लेखक के मन में बजता रहता है, ऐसा उनको लगता था। तो यहाँ दो अक्षरों की केवल गलती है हमारी पूरी स्क्रिप्ट में। एक यहाँ बाजार की जगह बाजार हो गया और एक जगह जूझ की जगह जूस हो गया है। तो प्रश्न क्रमांक पांचवा छठा ऐसा ही कुछ है। तो हमें ध्यान रखना है कि इस प्रश्न को इसी तरह समझना है। इसको ठीक करके हमारे YouTube चैनल सरल हिंदी पर ये पूरी सामग्री आपको उत्तर सहित मिल जाएगी, आप एक दो दिन में देख सकते हैं। तो मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूँ। आप लोगों से इतनी ही अपेक्षा है कि आप इन बड़ी मेहनत से हमने ये पचास प्रश्न वस्तुनिष्ठ तैयार किए हैं। आप इसे जितना अच्छे तरीके से पढ़ाई कर सकते हैं, समझ सकते हैं, करें। कहीं कोई कंफ्यूजन हो तो अनिवार्य रूप से हमसे भी पूछें। जय भारत, जय हिंद, नमस्ते दोस्तों।